हेलो दोस्तों, मैं rishi anand आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये data interpretation for CAT by Arun Sharma solution series चल रही है और इस सीरीज़ में आपको how to prepare for data interpretation book है जो कि कैट के लिए बुक है और ये arun sharma के द्वारा लिखी गई बुक है। तो इसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिल रहा है। काफ़ी अच्छी बुक है, अगर आप कैट का प्रिपरेशन करो तो इससे प्रैक्टिस कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप S S C C G L का प्रिपरेशन करो या फिर I B P S bank P O clerk हो गया या फिर S B I bank P O clerk हो गया या कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो ना तो उनके लिए बुक प्रैक्टिस के लिए काफ़ी यूज़फुल है। साथ ही साथ ये वीडियो भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगी। ठीक है, ये लेक्चर नंबर आठ अठारह है। ठीक है, ये अठारहवां लेक्चर है और इस वीडियो में जो हम लोग लेने वाले हैं डीआई, वो बार चार्ट लेने वाले हैं और जो डीआई होगा उसमें जो क्वेश्चन रिलेटेड होंगे वो आपको क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स से लेकर क्वेश्चन नंबर फोर्टी तक उसमें आपको बार चार्ट में रिलेटेड होंगे। ठीक है, तो ये बार चार्ट का आपका अंतिम डीआई है। ठीक है, ये जो होगा आपको बार चार्ट का अंतिम डीआई होगा और इसके बाद जो हम लोग आएंगे लेके वो कुछ और दूसरा डीआई लेकर आएंगे। ठीक है, जो नेक्स्ट होगा आपका डीआई वो लेकर आएंगे। ठीक है, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो यार लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपको इस वीडियो का अगर आपको PDF फॉर्मेट चाहिए होगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, या फिर मेरा जो WhatsApp का ग्रुप है या फिर जो मेरा Telegram का ग्रुप है वहाँ पे मैं डाल देता हूँ लिंक, आप वहाँ पे मेरे साथ जुड़ के आपको कोई भी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी या फिर PDF भी वहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। और ये WhatsApp का लिंक और Telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कौन सा हमारा डीआई है और उसका क्या किस तरह के क्वेश्चन है वो देखते हैं। ठीक है, हाँ तो दोस्तों ये डीआई आपके सामने है। ये क्या डीआई में है क्या कि direction for the question thirty six to forty। ठीक है, the following bar chart figure three point one four shows the composition of GDP of two countries India and Pakistan. ठीक है, देखिए यहाँ पे जीडीपी का कंपोजिशन है दो कंट्रीज़ का, वो दोनों कंट्रीज़ कौन कौन से, एक तो आपको इंडिया है और दूसरा कौन सा आपको पाकिस्तान है। क्लियर है बात यहाँ तक समझ गए? ठीक है, और देख सकते हैं आप ये आपका ऊपर वाला पार्ट मिसलेनियस है। ठीक है, ये वाला आपका एक्सपोर्ट्स है, मैन्युफैक्चरिंग है, सर्विसेज है और एग्रीकल्चर है, सारा आपको यहाँ पे दे रखा गया है। कंपोजिशन जीडीपी ऑफ दो कंट्रीज का, एक इंडिया का और पाकिस्तान का। ठीक है, चलिए अब सवाल देख लेते हैं क्या है। What fraction of India's GDP is accounted for by the services. ठीक है, आ, कौन से फ्रैक्शन से आपका कंट्रीब्यूशन है सर्विसेज का उस जीडीपी में कितना आ, मतलब फ्रैक्शन वो what fraction of India GDP, GDP का जो पूरा जीडीपी उसका कितना फ्रैक्शन आपका सर्विसेज है वो बताना। तो देखो सर्विसेज कौन सा आपको, तो सर्विसेज इस तरह का, तो सर्विसेज कौन सा हो जाएगा, ये वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सर्विसेज अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये कितना आपको ट्वेंटी है, ठीक है, ये फोर्टी और ये सिक्सटी, दैट दोनों को माइनस करोगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा। क्लियर है बात। और ये पूरा कितना आपको जीडीपी है, सौ है, यहाँ तक तो हंड्रेड है ना, ये वाला पार्ट आपका क्या है, मिसलेनियस है, ठीक है। तो ट्वेंटी आपका क्या कर रहा है आपको, सर्विसेज कर रहा है, कितने में कर रहा है आपको, हंड्रेड में कर रहा है। इसको जब उन्होंने डिवाइड किया तो कितना है, वन फिफ्थ, ठीक है। तो ये वन फिफ्थ फ्रैक्शन है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक, समझ गए इस सवाल को। चलिए बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। If the total GDP of Pakistan is rupees ten thousand crore then the GDP accounted for by manufacturing is. अगर पाकिस्तान का टोटल जीडीपी कितना आपको टेन थाउजेंड करोड़ है तो मैन्युफैक्चरिंग का कितना आपको GDP accounted for the manufacturing कितना होगा उसका जीडीपी मैन्युफैक्चरिंग का। तो मैन्युफैक्चरिंग देखो कौन सा ये आपका, तो पाकिस्तान का मैं देखना तो मैन्युफैक्चरिंग पार्ट ये वाला हो जाएगा, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक हो जाएगा। तो आप ध्यान से देखोगे तो ये सिक्सटी है और ये एट्टी मतलब कितना आपको ट्वेंटी है, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग कितना ले रहा है आपको, ट्वेंटी ले रहा है, ठीक है। और टोटल जो जीडीपी है कितना आपको टेन थाउजेंड है, तो इसको कितने से ये आपका ट्वेंटी हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका टोटल हो गया टेन थाउजेंड और मतलब टेन थाउजेंड करोड़ है, ठीक है। और ये वाला पार्ट कितना है हमारा पूरा क्या है आपको हंड्रेड है, तो हंड्रेड कितने के बराबर है आपको टेन थाउजेंड का, तो इसको हंड्रेड से डिवाइड करेंगे और हमें किसका निकालना है, बीस की वैल्यू निकालनी है। तो ये दो जीरो दो जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो गया, तो ये हो जाएगा आपका कितना दो हज़ार करोड़। तो दो हज़ार करोड़ जो है आपको किसका है, मैन्युफैक्चरिंग का है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से करेक्ट। क्लियर है बात यहाँ तक, समझ गए इस सवाल को। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि if the total GDP of India is rupees thirty thousand crore then the GDP accounted for by agriculture services and miscellaneous, ठीक है। इंडिया की जो टोटल जीडीपी है वो कितनी आपको थर्टी थाउजेंड करोड़ है, तो हमें बताना है GDP accounted for by agriculture services and miscellaneous. तो एग्रीकल्चर में अगर देखा जाए किसकी बात हो रही है, इंडिया की बात हो रही है, तो हम लोग किसकी बात करेंगे, इंडिया वाले की बात करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें अगर एग्रीकल्चर में देखो तो एग्रीकल्चर कौन सा पार्ट है, ये वाला एग्रीकल्चर का पार्ट है, तो एग्रीकल्चर कितना आपको यहाँ फोर्टी, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको सर्विसेज, सर्विसेज भी ये वाला है, तो सर्विसेज कितना हो जाएगा, सर्विसेज ये वाला पार्ट है, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी, ठीक है। फिर उसके बाद आपको मिसलेनियस, तो मिसलेनियस ये वाला पार्ट है वो कितना आपको दस है, तो टोटल यहाँ पर मेरा कितना है सेवेंटी, तो सेवेंटी का हमको वैल्यू निकालना है, ठीक है। थर्टी थाउजेंड के आपको टोटल जीडीपी है, तो लिख सकते हैं हंड्रेड जो है आपको थर्टी थाउजेंड के बराबर है, ठीक है। तो सेवेंटी की कितनी वैल्यू होगी, ये हो जाएगा आपका thirty thousand divided by hundred और इंटू हो जाएगा आपको सेवेंटी। ये दो जीरो दो जीरो यहाँ से कैंसिल हो गया, ये हो जाएगा आपका यहाँ से आ जाएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड करोड़, ठीक है। कितना आ जाएगा यहाँ से twenty one thousand crore and C option is the correct answer. Clear है बात, समझ गए इस सवाल को, ठीक है। चलिए बढ़ा जाए अपना अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये है कि which country accounts for higher earning out of services and the miscellaneous together, ठीक है। दोनों में से कौन सा कंट्री आपको हायर अर्निंग कर रहा है सर्विसेज और मिसलेनियस टुगेदर से, ठीक है। तो इंडिया की अगर हम बात करें, सबसे पहले एक एक करके कंट्री ले लेते हैं, दो कंट्री की बात हो रही है यहाँ पे। तो एक तो हो जाएगा आपका सर्विसेज, तो सर्विसेज अगर देखोगे तो सर्विसेज का कितना इंडिया का ट्वेंटी है, ठीक है। फिर उसके बाद बात हो रही है मिसलेनियस की, वो कितना आपको टेन है। तो इंडिया का अगर देखें तो ये हो जाएगा आपको थर्टी है, ठीक है। अब उसके बाद हमें देखना है पाकिस्तान का देखना है, तो पाकिस्तान का अगर देखने जाओ जाओगे तो ये सर्विसेज हो जाएगा पाकिस्तान का कितना, सर्विसेज आपको ये वाला पार्ट है, ठीक है। सर्विसेज इसका भी ट्वेंटी है और मिसलेनियस अगर देखोगे तो मिसलेनियस इसका भी टेन ही है। तो दोनों कुल मिला के क्या आपको इक्वल है, ये भी थर्टी है और ये भी कितना आपको थर्टी है, तो दोनों ही सेम है। तो हम बोल सकते हैं सी ऑप्शन इसका सही होना चाहिए, both spend equal amounts. Clear है, समझ गए इस सवाल को। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों ये जो है सवाल ये आपको इस डी आई का अंतिम सवाल है, ठीक है। चलिए देखते हैं। If the total GDP is same for both the countries, अगर दोनों कंट्रीज का अगर आपको जीडीपी अगर सेम है, then what percentage is Pakistan income through agriculture. Pakistan का अगर आ, कितना एग्रीकल्चर से इनकम है, तो एग्रीकल्चर से अगर आप देखोगे तो एग्रीकल्चर कौन सा पार्ट है आपको, ये वाला पार्ट है। तो एग्रीकल्चर से पाकिस्तान का इनकम कितना है, इतना है, ठीक है, फोर्टी है। Pakistan through agriculture over India's income through services, India का अगर इनकम देखा जाए तो सर्विसेज में कितना है, तो सर्विसेज ये वाला पार्ट है इंडिया का, तो ये कितना आपको ट्वेंटी है, ठीक है, और ये कितना आपको फोर्टी है। तो इन पाकिस्तान का इनकम थ्रू एग्रीकल्चर कितना है, forty, over India's income, over मतलब उसके ऊपर उसके नीचे होना चाहिए, तो नीचे कितना हो जाएगा आपका बीस, और इंटू क्या कर लोगे हंड्रेड, क्यों, क्योंकि परसेंटेज में पूछा जा रहा है, तो हो जाएगा ट्वेंटी टू हो जाएगा, ठीक है। ये टोटल आ जाएगा आपका कितना टू हंड्रेड परसेंट, तो टू हंड्रेड परसेंट इसका आ जाएगा सही जवाब, तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से करेक्ट।
क्लियर है बात, यहाँ तक समझ गए इस सवाल को, ठीक है। तो ये डी आई यहीं पे आपका समाप्त होता है और बार चार्ट के जितने भी सवाल थे ना वो इस डी आई के साथ ही समाप्त हो गया, ठीक है। अब जो आएगा डी आई, अब देखते हैं किसका आता है, नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चलेगा कौन सा आपको डी आई आने वाला है नेक्स्ट, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching our video and best of luck for your future.